पॉर्च्यून राइस ब्रांग हेल्ट ऑईल लेकर आए हैं हेल्दी दिलाइट्स बिच शेफ प्रणव चोशी हमारी जो अगली रेसिपी है बहुत ही सिंपल और बहुत ही पॉपिलर रेसिपी है जिसका नाम है बटाटा वड़ा बटाटा वड़ा यूशुली हर जगा पे मिलता है और उसको कई अलग अलग तरीके से खाया जाता है जैसे सिंपल बटार वड़ा खाते है मिट्ची के साथ ब्रेड के साथ खा सकते है उसको पर आज हम जो खाएंगे वो संबार के साथ खाएंगे तो थोड़ा सा कुष्टी आए इंगिडिंस देख लेते हमारे पास fortune rice brand health oil है सामबार है, बेसन है, chopped green chillies, we have chopped garlic, हमारे पास थोड़ा सा जीरा है, chili powder है, dhaniya है और haldi सबसे पहले हम एक तड़का तयार कर लेंगे जो हमको आलू के मिक्षर के अंदर डालना है इसके लिए हम डालेंगे fortune rice brand health oil, एक से दो टेबल स्पून जिता, इस oil is very light, जब भी भी आप खाएंगे, deep fed recipe भी आप खाएंगे, तो आपको मैसुस होगा कि अलग कोई भी तेल के साथ आप खाएंगे और इसके अंदर खाएंगे, तो you'll feel the difference के बहुत एक light सा फील करेंगे, helps to reduce your bad cholesterol, उसको कम करता है और जो good cholesterol उसको ज्यादा करने में बहुत ही मदद करता है, और गरम हो चुका, इसके दरम डालेंगे थोड़ा सा जीरा, एक टेबल स्पून जीरा डालेंगे, तब इसके दरम डालेंगे curry leaves, इसको साइड में कर लेंगे, अब जो आलू का मिक्षर बनाना है वो रेडी कर लेंगे, उससे पहले हमको oil चीएगा, डी फ्राइं के लिए तो oil गरम कर लेते हैं, पॉच्यून राइस बन हेल्थ ओएल्ट अब हम रेडी कर लेंगे हमारा जो बटाटा वड़ा का मिक्षर ह जालू है, हाथ से मेश कर लेंगे, इसके अदर हम डालेंगे रेज चिली पाउड़ा, हाफ टेबल स्कून जितना, इसके अदर हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, अदर हम डालेंगे, इसके बाद हम डालेंगे चॉप्ट ग्रीन चिली, डिपेंडिंग कितना स्पाइसी आपको चाहिए उसे साब से आप डालेंगे, जो मिक्षर रडी किया हुआ है, हमने जीरा का और करीली, इसका वो डालेंगे इसके अंदर, अच्छी तरह से इसको हम म मिलालेंगे, अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ाचा lemon juice, अर्मस्ट एक टेबल स्पून जीतना, अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ाची शुगर, वन टेबल स्पून जीतना, जस्ट तो बेलांस आउट जो हमने लेमन डालाया जरी एक अची तरह से इसको हाथ से मिला लेंगे हम इसके हम छोड़े-छोड़े डंप्लिंग्स बना लेंगे अल्मोस्त यह साइज के हम मीडियम साइज के डंप्लिंग्स बना लेंगे अगर आप बड़े बनाएंगे डंप्लिंग्स तो और ज्यादा सोख होगा It is always advisable कि आप उसको छोटे-छोटे dumplings करें और वो आसानी से कुख भी जल्दी हो जाते हैं तो इसी तरह से और dumplings हम बना लेंगे Dumplings रेड़ी हो चुके इसके लिए हम बैटर बनाएंगे अब लगबक 100-150 g जितना मैंने बेसन लिया है इसके अंदर हम पानी डालेंगे और उसको धीरे-धीरे विस्क करेंगे खास जान रखेंगे कि इसके अंदर कोई lumps नहीं हो नहीं तो इट वोन्ट डीप ट्राइवेल और उसको आफर टेस्ट भी बहुत घराब आएगा इसका जब भी मैं विस्क करता हूँ हमारी कुकिंग स्कूल मुझे याद आती है कि जब भी हमको विस्क करना सिखाया जाता तो हमको एट उसको ड्रॉ करना है बिल्कुल इस तरह से भी महिठा इस अ को इस अको बैटर अंदर दूसरे मसाले एड़ और शीली पावडर जी पावडरा फेपल सपून जितना बाद में डाराएंगे भी मरीग पावडर टीपी मभाडर को सॉट एड़ करेंगे सॉल्ट एड़को के इसको अदर के अलो के मिक्षर केbox अटर और विर्ष कर लेंगे हम अब हम डंपुलिंग्स को डिप कर लेंगे और अब हमक्रम कर रहे हैं तो उसको गरम कर लीजिए और बाद में उसका टेंपरिचर कम कर दीजिए अब इसके अंदर हम डालेंगे हमारे डंप्लिंग्स लिए हमारे वड़े हो चुके इसको बहार निकाल लेंगे अब हम इसे सर्फ टालेंगे इसके साथ हम सर्फ करेंगे सांबा जो अलड़ी हमने प्रीकूख किया हुआ है इसको खाने के लिए बहुत ही सिंपल इसका एक ट्रिक है वड़ा को उठाईए इसको ख्रश कर दीजिए संबार के अंदर डाल दीजिए उपर से थोड़ा सा कोरियंडर एड़ कीजिए एंड जिस इंजोई बटाटा वड़ा बनाने के लिए पैन में फॉट्चिउन राइस ब्रान हेल्थ ओईल ले उसमें जीरा और कड़ी पता डाले उसे थोड़ा पकाने के बाद साइड में रख ले अब बॉइल आलू को एक बाउल में हाथ से मैश कर ले उसमें लाल मिर्च, हल्दी, नमक, कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च और तयार किया हुआ तड़का मिला के अच्छे से मिक्स कर ले उसमें लेमिन ज्यूस और शुगर मिला के अच्छे से मिक्स कर ले अब तयार हुए mixture के छोटे-छोटे गुल्ले बना ले एक बाउल में बेसन लेके उसमें पानी मिलाके अच्छी से विस्क कर ले उसमें लाल मिर्च, हल्दी और नमक डाल के मिक्स कर ले अब बनाय हुए गुल्लों को इसमें dip करेंगे और oil में deep fry कर लेंगे वड़े प्लेट में निकाल के उसे सामबर के साथ सर्फ करेंगे तो आपका बटाटा वड़ावित सामबर तयार है